Hello friends, welcome to our channel Bang On Theory. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आया हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और इसके ऊपर मैं पूरी सीरीज़ लेके आने वाला हूँ। टॉप 10 क्वेश्चंस हैं जो कि पूछे ही पूछे जाते हैं डिफरेंट MNCs के इंटरव्यू में, मैनेजमेंट कंपनीज हो या कोई भी कंपनी हो, उसमें ये टॉप 10 क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। वो भले ही HR round के नाम से कोई इंटरव्यू राउंड हो लास्ट में, या एक सिंगल इंटरव्यू राउंड हो, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो मैं विद आंसर एक्सप्लेनेशन आपको दूंगा और आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा कि आपको किस तरीके से इसका आंसर देना है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हमें सपोर्ट करो, वीडियो को लाइक करो, क्योंकि इसके ऊपर पूरी सीरीज़ आने वाली है। मैं अलग अलग तरह के क्वेश्चन लेके आऊँगा, आपके लिए कंटेंट भी प्रोवाइड करूँगा। ये क्वेश्चंस TCS हो, infosys हो, wipro हो, कोई मैनेजमेंट लेवल की बड़ी कंपनी हो, सारी कंपनी में कवर करे जाते हैं और कॉमन क्वेश्चंस हैं, विद आंसर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इसलिए सब्सक्राइब कर दो नीचे, क्योंकि आपको आगे के अपडेट नहीं मिल पाएंगे। वीडियो को लाइक करो, व्हाट्सएप ग्रुप की भी लिंक है नीचे, व्हाट्सएप ग्रुप पे हमें ज्वाइन करो, फेसबुक पेज है उस पर हमें सपोर्ट करो, और एंड्रॉयड ऐप भी है हमारा, उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए मैं शुरू करता हूँ जल्दी से। तो आप कॉपी पेन लेके भी बैठ सकते हैं ताकि आप अपने खुद के पॉइंट्स लिख सकें। भले वो 2021 बैच हो तो बहुत अच्छी बात है, कोई भी बैच हो वो ये क्वेश्चंस आगे के लिए प्रिपेयर कर सकता है बहुत अच्छी तरीके से इस टाइम में। तो चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन पता होता है लोगों को, लेकिन लोग इसे अच्छी तरीके से प्रिपेयर नहीं कर पाते हैं। तो सबसे पहले ये जो फॉर्मेट है ये ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि आपको ऐसे ही बोलना है, लेकिन ये एक सीक्वेंस में फॉर्मेट है, आपको इसी सीक्वेंस में चलना है और आगे जो क्वेश्चन आएंगे वो भी एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में आएंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है, tell me something about yourself या टेल मी अबाउट योरसेल्फ। तो आपको जो इसका आंसर देना है वो इसी सीक्वेंस में देना है। तो देखिए किस तरीके से देना है आपको। गुड मॉर्निंग या आफ्टरनून, उस पर्टिकुलर टाइम में क्या टाइम हो रहा है, सर मैम जो भी हो, और हैप्पी मॉर्निंग भी कह सकते हैं, happy afternoon sir ma'am. First of all, thank you for giving this wonderful और great opportunity to me to introduce myself in front of you. ये लाइन अगर आप बोलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, पर ऐसा कोई मस्ट भी नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं कि my name is and I am, फिर अपना नाम, जो भी आपका नाम है, my name is और my self नहीं बोलेंगे आप यहाँ पे, ये आपको याद रखना है। My name is और माई I am में से कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं, और अपना नाम। फिर आप कहाँ रहते हैं, अपनी बिलोंगिंग्स के बारे में बताएं। I basically belongs to respectable middle class family in city village, जो भी अपना नाम है वो लिख सकते हैं।
या I am from ऐसे करके भी कह सकते हैं, पर ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। I basically belongs to respectable और मिडिल क्लास फैमिली, जो भी जिस भी आप फैमिली से बिलोंग करते हैं। फिर आपको अपने थोड़े कैरियर के बारे में बताना है, एट प्रेजेंट आप क्या परस्यू कर रहे हैं। I am pursuing final year BTech, जो भी आपकी ब्रांच है, एट पर्टिकुलर कॉलेज का नाम, इन कॉलेज की प्लेस। तो ये लाइन आप अपने हिसाब से इसे चेंज करें। एंड फिर आपको थोड़ा अपने बारे में बताना, I am a quick learner and sincere person. देखिए ये जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है आप उसके बारे में बताने हैं। ये ज़्यादा लंबा भी नहीं होना चाहिए कि इंटरव्यूअर आपको सुने जा रहा है, क्योंकि वो आपको फिर स्टॉप कर देगा, रोक देगा और अपना नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा। वो नेक्स्ट क्वेश्चन भी जो होगा वो इसी इंट्रोडक्शन के फ्लो में होगा, वो आपको इसी इंट्रोडक्शन के फ्लो में काउंटर क्वेश्चन करेगा, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो आप जब यहाँ हम इस लाइन पे थे, I am a quick learner and sincere person and I am self motivated and flexible to adopt conditions. आपको अपनी स्किल सेट्स के बारे में बताना है और थोड़ा ऐसा बताना है कि सामने वाला इंटरव्यूअर आपसे इम्प्रेस हो। कुछ ऐसा मत बताइएगा जिससे काउंटर क्वेश्चन हो और आप उसका जवाब ना दे पाएँ। तो I am always keep to learn new things. आपको क्या आपकी स्ट्रेंथ है वो मैं आपको अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में बताऊंगा किस तरीके से, क्योंकि वो क्वेश्चन भी पूछा ही जाता है whenever I get a chance. और फिर आपने थोड़े अदर स्किल सेट के बारे में बताना है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के बारे में। Apart from studies I am very good at and enthusiastic in the field of sports. जिस भी आप फील्ड में और डोमेन में अगर अलग आपके पास कोई एक्टिविटी है, कोई सर्टिफिकेशन है, तो वो आप मेंशन कर सकते हैं। और I am a player of lawn tennis and जो भी इस गेम में आप एक्टिव हैं and I have been associated with this game for the last 5 years I have played. जितने आपने टूर्नामेंट्स खेले हों, जितने आपने ट्रॉफीज जीती हों, जितने सर्टिफिकेशन हो, वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। फिर अपनी हॉबीज़ के बारे में बताएं। हॉबीज़ के बारे में ऐसे बताइएगा कि उसके ऊपर काउंटर क्वेश्चन हो तो आप जवाब दे सकें कि हियरिंग म्यूज़िक, तो आपसे कह सकते हैं कि आपको कौन सा सिंगर पसंद है, रीडिंग न्यूज़पेपर, कौन सा न्यूज़पेपर सुनते हैं और क्यों सुनते हैं, प्लेइंग गेम्स, गेम्स के बारे में, सिंगिंग सॉन्ग, और अपनी थोड़ी फैमिली के बारे में, we are 5 members in my family including me, और come to my family I have mother, father and 2 siblings. तो ये एक हो गया इंट्रोडक्शन। तो आप इसे एक कॉपी पे या आप अगर माइंड में रख सकते हैं तो इसे आप इस तरीके से फॉर्मेट में बोलें और अपने हिसाब से इसे चेंज करें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो इसी के ऊपर काउंटर क्वेश्चन होता है या क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, why should I hire you. ये क्वेश्चन मस्ट है, पूछा ही जाएगा, तो इसे प्रिपेयर कर लो पहले से ताकि आगे इंटरव्यू में बैठो तो कोई प्रॉब्लम ना हो। और ये ऐसा नहीं है कि साल टू साल ये क्वेश्चन चेंज होते हैं, ये हमेशा क्वेश्चन फिक्स्ड रहते हैं, इनके आंसर भी ऐसे ही होते हैं। ये आपके ऊपर होता है कि आप किस तरीके से इसको प्रेजेंट करो। तो इसका आंसर आप इस तरीके से दे सकते हो, as I am a fresher और फ्रेशर भी नहीं हो, एक्सपीरियंस होल्डर हो तो वो मेंशन कर सकते हो। तो ये लाइन नहीं आएगी अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हो तो। फ्रेशर हो मैं उनके लिए बता रहा हूँ, I don't have any experience but I am willing to work for you in any kind of situation. आपको एक इंटरेस्ट दिखाना है कंपनी में काम करने के लिए कि आप कंपनी क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, कंपनी की थोड़ी आप क्वालिटीज़ गिना सकते हैं और अपनी क्वालिटी गिनाइए जिससे जो अपने स्किल सेट ऐसे गिनाइए जो कंपनी से मैच करें, कंपनी की जॉब ओपनिंग से मैच करें। तो but I am willing to work for you in any kind of situation. आप कंपनी के लिए कैसे एज अ एसेट साबित होंगे। I have ability to work with your organization and I can show my ability working with your organization, I will prove myself. या आप कह सकते हैं this is an opportunity to start a career that I definitely don't want to lose, so I will give my 100% to give my best, my 100% to give my best. तो ये एक स्टेबल आंसर है जो कि आप इसमें दे सकते हैं। ईगोइस्टिक आंसर नहीं होना चाहिए, ऐसा आंसर होना चाहिए जो सामने वाले इंटरव्यूअर को इम्प्रेस करे। और आपको इंटरव्यू हैंडल करना है, इंटरव्यूअर हैंडल इंटरव्यू को ना करे, क्योंकि अगर इंटरव्यूअर के हाथ में इंटरव्यू चला गया तो आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आपको आंसर ऐसे देने हैं कि उसका नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप ही दे रहे हों। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन तो आना ही आना है, पूछा ही जाना है। What are your strength and weakness. हर किसी की स्ट्रेंथ और वीकनेस अलग अलग होती है। तो ये क्वेश्चन मैं भी एक स्टेबल फॉर्म में लेके आया हूँ। आप इसमें कुछ पॉइंट्स चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन आप ये एग्जैक्ट पॉइंट्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि अगर आप इंटरव्यू में बैठ रहे हैं तो आपके पास ये स्किल्स तो होने ही चाहिए। तो my strength are I have a good communication skills and leadership qualities. I got my confidence from my experiences, like I was able to manage the। आप कोई भी अपना एक्सपीरियंस बता सकते हैं कि आप किसी इवेंट के कैंपस एम्बेसडर रह चुके हैं, टेक लीडर रह चुके हैं, कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कराया है, तो उसके बारे में मेंशन करिए कि वो आपकी लीडरशिप क्वालिटी को या और भी जो स्किल सेट्स हैं उनको शो करे कि आप ग्रुप में किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं लोगों को और आपकी डिसीजन कैपेबिलिटी कैसी है। तो ये लाइन जो है वो यही शो कर रही है, I was able to manage the 1000 members with different mindsets in my tech fest as an organizer. I can handle myself in difficult situations. आप किस तरीके से सिचुएशन में हैंडल अपने आप को ढाल लेते हैं, can motivate the others. I am punctual and very enthusiastic to learn new things. And आप कह सकते हैं I have a good quality of being positive, I can enjoy the comments and can make my surrounding happy with my sense of humour. और ये भी पॉइंट काफ़ी अच्छा है, I am a quick learner and I am ready to work with team with positive attitude. Point ऐसा चुनिए जिसके ऊपर नेक्स्ट आंसर भी आप दे सकें। तो ये पॉइंट पांचों ही पॉइंट बहुत स्टेबल फॉर्म में ये हर कोई अपने आंसर में मेंशन कर सकता है। तो इनको भी आप लिख लीजिए या दिमाग में रख लीजिए। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप बहुत ध्यान से इसको देखिए और अपने हिसाब से इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट जो है वो स्ट्रेंथ पूछी जाएगी, तो वीकनेस भी पूछी ही जाती है। वीकनेस ऐसी होनी चाहिए कि वीकनेस में भी आपकी स्ट्रेंथ झलके। तो वीकनेस ऐसी ना हो कि आप अपनी कुछ भी वीकनेस बता दें कि मैं तो मेरे अंदर ये वीकनेस है, तो वो फिर आपको वीकनेस ऐसी बतानी है जो वीकनेस में भी स्ट्रेंथ झलके। जैसे कि ये देखिए पहला point, I don't like the people who are telling only good qualities about me, जो कि आपके बारे में सिर्फ अच्छी बात बताएं। तो ये भी आपके लिए एक स्ट्रेंथ शो कर रहा है कि आप ये नहीं चाहते कि लोग आपके बारे में सिर्फ अच्छा ही कहें। I can't say no to anyone, मैं हर किसी को मना नहीं कर पाता। और टेकिंग ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैं हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता हूँ। तो ये कुछ वीकनेस पॉइंट है, काफ़ी सारे हैं, मैं इसके ऊपर पूरी सीरीज़ लेके आने वाला हूँ। ऐसा नहीं है कि ये बस यही मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ, पूरी सीरीज़ आएगी और मैं आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट भी प्रोवाइड कराऊंगा। और मेरे पास काफ़ी सारा कंटेंट है इसके रिगार्डिंग, और सारी कंपनीज़ के लिए अलग अलग TCS, Infosys, Capgemini, management companies जो हैं, सारी बैंक सेक्टर की जो कंपनी है, इसीलिए जब ही कह रहा हूँ सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो। नेक्स्ट जो है, what are the difference between confidence and over confidence. ये क्वेश्चन पे स्टूडेंट्स बहुत फंबल करते हैं, वो अलग अलग आंसर बताते हैं लेकिन उन्हें इंटरव्यूअर को एग्जैक्ट आंसर नहीं मिल पाता। तो ये आंसर आपको अपने से रिलेट करके बताना है। जैसे कि ये आंसर देखिए, I am going to give my best in this interview to impress the panel, this is confidence. तो ये देखिए कितनी पॉजिटिव लाइन है कि मैं इंटरव्यू में पैनल को इम्प्रेस करूंगा, ये कॉन्फिडेंस है। लेकिन the interviewer is definitely going to hire me, that's over confidence. Interviewer आपको हायर कर ही लेगा, ये ओवर कॉन्फिडेंस है। तो इस तरीके के पॉइंट्स आपको लेके आने हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, what is the difference between hard work and smart work. ये ज़्यादातर कंपनियों में, मोस्ट ऑफ the कंपनियों में ये भी क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो इसका आंसर कुछ इस तरीके से दीजिए, hard work may give results but it takes much time. Hard work से रिजल्ट तो मिलता ही है लेकिन उसमें कुछ समय लगता है। Smart work will give optimum results with less work and with in less time because smart work is a intangible asset of genius. कुछ इस तरीके से आप कोटेशन भी ले सकते हैं, कोटेशन का इस्तेमाल करें, इसमें बहुत अच्छी बात है। तो कुछ कोटेशन हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क के ऊपर अलग अलग ले लीजिए, कुछ डिफरेंट ढूंढेंगे तो और अच्छी बात है। या सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं, hard work means work and then think, and smart work means think and then work. तो ये देखिए कितने स्टेबल और पॉजिटिव आंसर हैं। तो ये आंसर को भी आप पहले से ही तैयार कर लीजिए। और next question, why do you want to work at our company. ये क्वेश्चन एट लास्ट आएगा ही आएगा। कंपनी में अगर आप इंटरेस्ट नहीं दिखा पाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। वो यही जानना चाहता है कंपनी के बारे में आपको पता तो है लेकिन आप इस कंपनी में क्यों आना चाहते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसके ऊपर कुछ आंसर इस तरीके से होना चाहिए, I am looking for a platform where I can give my best and work with dedication to give a kick start to my career. मैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म की तलाश में हूँ जहाँ मैं अपने स्किल सेट इंप्रूव कर सकूँ, मेरे डेडिकेशन के साथ अपने करियर की स्टार्टिंग कर सकूँ। And if that platform comes from a well renowned company like Your company, जो भी कंपनी का नाम है, then it can't be anything better than that. And I love challenges that an organization puts in that helps an individual to grow up professionally. तो ये लाइन भी देखिए कितनी पॉजिटिव लाइन है। तो आप कंपनी के बारे में भी थोड़ी उसमें बीच में तारीफ़ कर देंगे तो वो बहुत अच्छा रहेगा कि आपकी कंपनी जो है वो इस टाइम कितनी ट्रेंड कर रही है, स्टॉक्स के रिगार्डिंग कंपनी के बारे में थोड़ा पढ़ के जाइएगा कि कंपनी का रेवेन्यू क्या चल रहा है। और आप कह सकते हैं but I worship the company that honours the individual who accepts and cope with the challenges and फिर कंपनी का नाम is right on top among such organisation. तो कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ के जाइए, कंपनी के CEO के बारे में, CFO के बारे में, कि कंपनी के CEO इस तरीके से एम्प्लॉयज़ को हैंडल करते हैं और कंपनी किस तरीके से हाइक्स देती है। तो ये कुछ इस तरीके से बताइए कि कंपनी कहे कि हाँ ये इस स्टूडेंट को या एम्प्लॉय को या इंटरव्यू को इतना कुछ पता है कंपनी के बारे में, ये कंपनी को फॉलो करता है। तो ये देखिए। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, how do you feel about working nights and weekend. ये क्वेश्चन भी मस्ट ही होता है कि आपको कोई प्रेफरेंस लोकेशन या वीकेंड्स या वर्किंग नाइट्स के बारे में आप क्या आपका प्रेफरेंस है और आप क्या फील करते हैं। तो इसके ऊपर पॉजिटिव आंसर ही दीजिएगा और ऐसा भी मत कीजिएगा कि हाँ मैं हर चीज़ में एग्री हूँ। अगर कोई प्रॉब्लम है बताइए, वरना पॉजिटिव आंसर दीजिए। Sir ma'am, no problem in working nights and weekends because in my opinion if we want to be successful then we should be honest to our work because it is vital for everyone. या who wants a bright future to remember the old adage. Adage मतलब पुरानी कहावत है। और ये कोटेशन कह सकते हैं आप। कोटेशन जित 4-5 याद करके जाइए और अच्छे अच्छे सामने बोल दीजिए बस। Successful leaders see the opportunity in every difficult rather than the difficulty in every opportunity. तो ये देखिए कितना फ्लो में इंटरव्यू चल रहा है और सारे आंसर कितने स्टेबल हैं। मॉडिफाई कीजिए, अलग अलग कुछ भी अपने हिसाब से ऐड ऑन करिए, पर कुछ फॉर्मेट जो होना चाहिए पॉजिटिविटी और स्टेबलनेस जो है वो इसी फॉर्म में होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, can you work under pressure. जाहिर सी बात है कि हर जो कंपनी है वो ये अपने एम्प्लॉय से एक्सपेक्ट करती है कि वो अंडर प्रेशर भी काम कर सके। तो इसके भी जो कुछ आंसर होने चाहिए वो कुछ इसी तरीके से होने चाहिए। I believe that if we love what we do we never feel the pressure and we must always be ready to face the upcoming challenges, so I think I can do well. Company के बुरे हालातों में, चैलेंजेस में कंपनी के साथ वो एम्प्लॉय खड़ा रहे, कंपनी ये एक्सपेक्ट करती है। या आप कह सकते हैं I always try to face challenges in my life, so pressure does not matter. Working under pressure is the opportunity to know about my ability and gaining confidence. तो कंपनी के साथ आप खड़े रहेंगे, आपको ऐसा इंटरेस्ट शो करना है। तो ये देखिए ये आंसर भी कितना स्टेबल है।
What are your goals, आपके लाइफ में गोल्स क्या हैं, अगर यही डिसाइड नहीं है तो ये दो लाइन आप स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन था tell me something about yourself, उसमें भी अगर इंटरव्यूअर आपको स्टॉप नहीं कर रहा है तो आप ये दो लाइन भी उसमें ऐड कर सकते हैं। My short term goal, आपको गोल जो है वो दो टर्म से बताने हैं, एक अभी का फ़िलहाल का शॉर्ट टर्म गोल और आपका एक लाइफ का लॉन्ग टर्म गोल। तो ये आप अपने हिसाब से चेंज करिएगा, आपका खुद का आंसर हुआ तो अच्छी बात है, मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ। My short term goal is to get placed in reputed organization like yours and enhance my skills. And my long term goal is to give a smile to my parents through my hard work, make them proud of me. तो कुछ इस तरीके का आंसर होना चाहिए, ठीक है। और लास्ट जो क्वेश्चन है, would you lie for the company. तो इस तरीके से आपको थोड़ा टैकल करने की कोशिश करेंगे कि आप थोड़ा आपकी बस स्ट्रेस डालने की कोशिश करेंगे ऐसे क्वेश्चनों से, लेकिन अगर एक बार आप थोड़ा इन क्वेश्चनों से पहले ही आप हैंडल करना सीख लेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप कह सकते हैं sorry but I wouldn't lie for the company because according to me lying is only the tool which help us to escape the current situation, but only one day later we have to face it. झूठ बोलने से होता क्या है, सिर्फ उस करंट की सिचुएशन में बढ़ सकते हैं, लेकिन अब हमें अगले दिन उस प्रॉब्लम को फेस करना ही होगा with some more consequences, so it's better to face it today and find the solution. But in future if company will get benefit from my lie then I will tell a lie for the company, but on a condition that I will lie without affected thousands of people. तो ये अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, ये जो नीचे की लाइन है ये आपके अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे है। तो आप इस तरीके से जो आंसर हैं, ये कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपके लिए ये आंसर सेट लेके आया हूँ, तो आप इस तरीके से अपने आंसर प्रिपेयर करें। ये क्वेश्चंस खाली HR round में नहीं पूछे जाते हैं, किसी कंपनी का सिंगल इंटरव्यू राउंड है या किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर कंपनी हो, बैंकिंग सेक्टर की कंपनी हो, मैनेजमेंट की कंपनी हो, कोई भी कंपनी हो या किसी ऑफिसर लेवल का इंटरव्यू हो, उसमें इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप अपने अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो इसीलिए कह रहा हूँ चैनल को यार सब्सक्राइब कर दो भाई, आप प्लीज़ सपोर्ट करो। और यार कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में पूछो, और व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन करो, और वीडियो को लाइक ज़रूर करो यार, और सब्सक्राइब तो कर ही दो। Thank you friends.